दोस्तों अब हम फाइम करते हैं किसी भी दो डिजित का स्क्वाइर कैसे फाइम कर सकते हैं कोई भी दो डिजित हो रैंडम ली आप दो डिजित लीजित लीजे उसको कैसे फास्क कर सकते हैं सबसब पहला स्टैटल यूनिट प्लेस पे जो भी नंबर इसको स्क्वाइर कर लो इसके बाद में इस प्लेस के साथ भी मल्टिप्लाइब कर लो आप यहां पे 4 लिख सकते हो और हमारा थर्ड स्टैब है जो 10 प्लेस पे नंबर है उसका भी स्क्वाइर कर लो तो वन का इसना हो जाएगा 1, so this is how you get 144 आईए एक और एक्जम्बल दिखते हैं 32 का स्टैब अगर हमें करते हैं तो कैसे फास्ट कर सकते हैं सबसे पहले यूनिट प्लेस पे जो भी नंबर है उसका स्टैब कर लो so 2 का स्टैब हो जाएगा 4, आप या जो जो 4 हमाना next step क्या करता है, 3 को multiply कर लो 2 के साथ again whatever the result कहूं, you multiply with 2 so 3 2 जा 6, 6 2 जा 12 12 is a 2-digit number, we'll write here 2 and we'll carry 1 10th place पे जो भी number उसका square कर लो 3 का square क्या हो जाएगा 9 और जो लास्ट को हमने क्या रही किया था उसको add कर लो 9 plus 1, 10 तो हम लिखेंगे 1024 so 32 का square क्या हो जाएगा 1024 अगे हम दिखते हैं 18 N का square आप कैसे कर सकते हैं सबसे पहले 9 का square कर लो आप पहले step 9 plus square 81 81 is a 2-digit number, we'll write here 1 and we'll carry the 8 the next step is 8 multiplied by 9 multiplied by 12 so 8, 9, just 72, 72 into 2 144 और यह 144 जो carry हमें 8 किया था उसके साथ आप add कर लो so you'll get 2, 5, 152 again 152 तो 3-digit number है तो हम यहां पे 2 लिखेंगे और यह 15 है वो हम यहां पे carry कर देंगे और हमारा last step है 8 का square 8 का square कितना होता है 64 64 को यह जो carry किया था वो हम last में add कर देंगे so 5 plus 4, 9 6 plus 1, 7 तो हमारा answer आज़ा है 7, 9, 2, 1 89 के square करोगे तो आपको मिलेगा 7, 9, 2, 1 कर दो हमारा